Everyone, welcome to Maitree Pathshala. Hope you all are safe and healthy. So आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे कक्षा चार की हिंदी व्याकरण की एक वर्कशीट। इससे पहले हम चार चैप्टर डिस्कस कर चुके हैं हिंदी व्याकरण के, भाषा, वर्ण, वर्णमाला, शब्द और वाक्य से। तो हमने इन चारों टॉपिक को अच्छे से समझा है, इन चारों की अलग अलग वर्कशीट भी करी है। सो, अब मैं इन चारों टॉपिक्स को मिलाकर एक integrated worksheet आपके लिए लेके आई हूँ, जिससे कि आपका और अच्छे से रिवीजन हो जाएगा और कॉन्सेप्ट भी आपका अच्छे से क्लियर हो जाएगा। सो now first हमारा क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यों में टिक या क्रॉस का निशान लगाना है। अखबार पढ़ना लिखित भाषा का रूप है, तो ये स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल सही है। अखबार पढ़ना लिखित भाषा का रूप होता है। हमने पढ़ा था लिखित भाषा क्या होती है, जब हम लिखकर अपनी बातों को दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरा उसे पढ़कर समझता है तो उसे लिखित भाषा कहते हैं। जब भी आप लिखकर या पढ़कर ये दो शब्द यदि स्टेटमेंट में आ रहे हैं तो वो आपका है लिखित भाषा, और यदि बोलकर या सुनकर ये शब्द आते हैं तो वो होता है आपका मौखिक भाषा। नेक्स्ट है, वर्ण को अक्षर भी कहते हैं, तो ये स्टेटमेंट भी हमारे बिल्कुल सही है। निरर्थक शब्द का कोई अर्थ होता है? नहीं, जो निरर्थक शब्द होते हैं उनका कोई अर्थ नहीं होता, सार्थक शब्दों का ही अर्थ होता है। संयुक्त व्यंजन पांच होते हैं, सो नहीं, ये स्टेटमेंट भी गलत है। संयुक्त व्यंजन पांच नहीं होते, चार होते हैं। संयुक्त व्यंजन होते हैं आपके ये चार, श, त्र, ज्ञ और श्र। नेक्स्ट है, उचित वर्ण विच्छेद में टिक का निशान लगाइए। वर्ण विच्छेद हमने जाना था पौधा, तो प हमारा अलग है, ओ की मात्रा है, ध और आ, तो ये हमारा वर्ण विच्छेद बिल्कुल सही है। नेक्स्ट यदि हम देखते हैं तो हमने क्या पढ़ा था अपने वर्ण वाले टॉपिक में कि जब किसी व्यंजन में स्वर नहीं मिला होता है तो उसे हम इस तरह से लिखते हैं, ना कि इस तरह से। तो यहाँ जो हमारा पहले वाला है ये हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा है घर, तो घ अ र अ घर, तो ये हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हमारा है, दिए गए वाक्यों में उद्देश्य पर गोला लगाइए और विधेय को रेखांकित करें। उद्देश्य और विधेय के बारे में हमने जाना था जब वाक्य का टॉपिक पढ़ा था। उद्देश्य क्या होता है, जिसके बारे में बात की जा रही है वो होता है उद्देश्य, और उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है वो होता है हमारा विधेय। कुत्ता जोर जोर से भौंक रहा है, तो यहाँ पर किसके बारे में बात की जा रही है, यहाँ पर कुत्ते के बारे में बात की जा रही है, तो कुत्ता क्या हो गया हमारा उद्देश्य, और जोर जोर से भौंक रहा है ये हमारा क्या हो गया विधेय। नेक्स्ट हमारा है, बड़ी बोतल में ठंडा पानी भरा है, तो यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, यहाँ पर बड़ी बोतल की बात की जा रही है, और बड़ी बोतल के बारे में क्या कहा जा रहा है, कि ठंडा पानी भरा है, तो ये हमारा क्या हो गया? विधेय। नेक्स्ट हमारा है शेर जानवरों का राजा है। तो किसके बारे में बात की जा रही है? शेर के बारे में बात की जा रही है। और क्या कहा जा रहा है कि जानवरों का राजा है, तो ये हमारा हो गया विधेय। नेक्स्ट है मम्मी साड़ी खरीद रही है। तो मम्मी क्या हो गया यहाँ पे हमारा उद्देश्य हो, क्योंकि इनके बारे में बात की जा रही है। और वो कर क्या रही है? साड़ी खरीद रही है, तो ये हमारा क्या हो गया? विधेय हो गया। नेक्स्ट पे चलते हैं, वर्णों को जोड़कर शब्द बनाइए। ट अ ट म अ मा ट अ ट र टमाटर। नेक्स्ट है प, ई है तो छोटी की मात्रा में पी, त अ ता पिता। नेक्स्ट है दो सार्थक शब्द और दो निरर्थक शब्द लिखिए। सार्थक शब्द कौन से होंगे? जैसे जिसका कोई मीनिंग होता है वो हो गए आपके सार्थक शब्द। जैसे कि मैं यहाँ लिख दूं मोबाइल, तो मोबाइल एक सार्थक शब्द है क्योंकि इसका अर्थ होता है। जैसे कि मैं लिख दूं रोटी, तो ये क्या है? सार्थक शब्द है। निरर्थक क्या होगा? जिसका कोई मीनिंग, जैसे हम बोल देते हैं ना रोटी वोटी, तो वोटी का तो कोई मतलब नहीं होता, ये हमारा निरर्थक शब्द है। जैसे कि हम बोलते हैं पानी वानी, तो पानी का तो कोई मतलब है लेकिन वानी का कोई मतलब नहीं है, तो यहाँ पे जो वानी शब्द क्या लिख देंगे हम? निरर्थक लिख देंगे। ऐसे कोई भी आप अपने मन से बनाकर लिख सकते हैं निरर्थक शब्द जिसका कोई अर्थ ना हो, सार्थक शब्द जिनका कोई अर्थ होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। भाषा किसे कहते हैं? मनुष्य का बोलकर, लिखकर, सुनकर या पढ़कर अपने मन के विचारों तथा भावों का आदान प्रदान करना भाषा कहलाता है। नेक्स्ट है उद्देश्य किसे कहते हैं? जिसके बारे में कोई बात कही जाए उसे उद्देश्य कहते हैं, और उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाएगा वो होगा हमारा विधेय। यहाँ पर हमारी वर्कशीट का एंड होता है। आई होप आपको वर्कशीट अच्छे से समझ आई होगी। आपको ये वर्कशीट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें। For watching, have a good day and please like, share and subscribe our channel.